आज हम लोग लाइफ सेंस में एक नया चैप्टर का आगास करेंगे और उस चैप्टर का नाम है अड़ेप्टेशन उर्दू इसे करते हैं मताबिकत अड़ेप्टेशन को कहा जाता है यह सर्वाइबल स्ट्राटेजीज सर्वाइबल स्ट्राटेजीज सर्वाइबल स्ट्राटेजीज सर्वाइब का मतलब होता है जिन्दा रहना और स्ट्राटेजीज का मतलब होता है तदाबीर तद्दीर तरकीम वगएरा वगएरा तो adaptation का मतलब हुआ survival strategies जानदार जिसमें plants भी होते हैं और आपके animals भी होते हैं इनसान भी होते हैं तो जिन्दा रहने के लिए जो है कुछ नकुछ तद्बीरे जो है इस्तेमाल करते रहता है environment के environment में रहकर हमारा जो environment है वो जो है यक्सा नहीं रहता है यह बदलता रहता है अच्छा हम उसे बाद में आते हैं adaptation एक biological term है English में इससे मिलता जूलता word है आप सूरे होंगे adjustment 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 adjust करना हम लोग जिन्दगी में बहुँ से एक चीज़े में जो है adjust करते हैं मिसाल के तरफ पर अगर आप ट्रेन में सफर कर रहे हैं अगर तीन लोगों को battling अगर seat है तो उसमें एक चोथा आदमी बोलता के जड़ा सा मूव कर जाइए तो थोरा से जब जगा हो जाता है तो उसमें फिर चौथा आदमी वहां पर बैढ़ जाता है हाला कि मैटने का सीट तीन ही आदमी का है लेकि थोरी से जगा जब नहीं जाती है तो उसमें जो थोरी से जगा में जो है आदमी फिर बैठ जाता है एक जांग सीट पर रखता है एक जांग बाहर रखता है किसी से एज़स्ट कर जाता है इसको हम एज़स्ट एज़स्ट मोलत कि उसको फ़ना चीज का हैबिट हो गिया है उसका आदी हो गिया है जैसे यूज्ज टू अंग्रेजी में हम बहुत कि चीज के साथ जो है बहुत दिनों के साथ रहते लिए उसके उसके साथ एजस्ट कर लिया है और एक वर्ड है आक्लाइमाटाईजेशन देखिए हमारे मुल्क से जब कोई क्रिकेट टीम जए ओवर सीज वन्टे स्रीज या टेस्रीज खेंने के लिए जाती है आस्टेलिया हुआ या इंग्लेंड हुआ या न्यूजीलेंड हुआ तो वहाँ पहुंचने के बाद फॉरण एक या दो दिन के बाद जो है वो मैचेस खेलने स्टार्ट नहीं करती है वह दो चार रोज हब्दा रोज क्या है वार्म अप मैचेस खेलते हैं तो उसके बाद फ तिम जो ओवर सी जाती है तो वहाँ पर जाने के बाद चुपे वहाँ एक न्यू कलाइमिट में यह जो है DاخL होते तो उसफे न्यू क्लाइमिट के साथ चंद रोज जो है और जप्धेस्ट करने में जो गुझारते ह उसको अंग्रिजी में करते है, आकलामाइटाइज, Wहाँ के न्यू कलाइमिट के साथ हम आहंग हो जाना, उसके साथ मताबिकत अख्यार कर लेना, तो आकलामाइटाइज उसको हम करते हैं, बनने वहाँ के गहर मुलकी आब अ-ब हवा, वहाँका मोसम के साथ अर्ज़स्ट कर जाता है तो adaptation से मुतलिक ये कुछ और चाल मिलता जूनता अलफाज है हाला कि adaptation जो है ये एक biological term है हम कहते है कि मनए he is adapted to the environment अच्छा जब भी adaptation का लब्ज इस्तिमार होता है तो उसके साथ जो automatically environment का भी concept चला आता है environment adaptation इनसान किसके साथ करता है किस चीज के साथ environment अबड़ करता है वह adapt करता है माहल के साथ new environment के साथ और जजस्ट करता है अच्छा हम यह जानते हैं कि इस जमीन के उपर जो है हर जगा जो एक जैसा environment नहीं है एक जैसा environment नहीं है environment जो है मुकाम की बदलने से बदलते रहता है जिससे फर्स कर लिए जैसे कि पहाड़ी अलाका है वहाँ सर्दी ज्यादा परती है वहाँ पहाड़ों पर सालों भर बर्फ जमा रहता है तो वहाँ का मौसम जो है एकदम cold weather, cold climate वहाँ का है उसी तरह से आप साहिली अलाके में चले जाएं, coastal region में तो वहाँ का जो climate है या weather है वो moderate होता है ज्यादा गर्मी परती है और ज्यादा सर्दी परती है उसी तरह से आप जो है ये दूसरे खिते में अगर आप चले जाएंगे तो वहाँ पर आपको बहुत ज्यादा गर्मी परती है या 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 जो equatorial region होता है जैसे हमारे मुलक जिसे आपका ये आपका गुजरात हुआ यू पी यू गुजरात महराश्टी ये सब महराश्ता नहीं गुजरात मद्धपवजी जो आखा हुआ यह बहुत गरम आखा है तो कहने के मतलब है कि हम अमने की जमीन पर कहीं यह विविवगाद्ट गन्डीशन्स जो भी बूले एक जासन नहीं रहता यह बनते रहता है और चुक्छे इस जमीन के उपर हर जग़ एक जिएसा महाथा नहीं है इनवायरियमेट नहीं है उस थिक उसी तरह ہر جگہ جو ہے زمین پر آپ کو ایک طرح کے، ایک ہی قسم کے نبطات یا ایک ہی قسم کے جاندار آپ کو نہیں ملیں گے. کسی علاقے میں کچھ نبطات ہیں, کسی علاقے میں کچھ ہیں, کسی علاقے میں کچھ جانور پا جاتے ہیں upon میں دوسرے قسم کا جانور پا جاتے ہیں. مثلا جو خود بھی یہ علاقہ ہے, یا شگہ آپ کا North Pole یہ جو polar region se کہتے ہیں. So polar Melbourne's میں وہاں جو Man aimals NavalSNP जाते हैं वो दूसरे अलाकों में नहीं पाई जाते हैं उसी तरह से जैसे आपका डेजर्ट का इलाका है रेगिस्तानी इलाका वहां पर चुंकि जो है रात बहुत ज्यादा गर्वी परती है वहां पानी की किलत है वहां पर बारिश नहीं होती है वहां पर आपका जो है पाय जाते हैं वो दूसरे अलाकों में आपको नहीं देखने को मिलेंगे यहां वहां जो जानवर पाय जाते हैं वो जानवर दूसरे जगों में देखने को नहीं मिलेंगे अच्छा उसी तरह से आपका जो पहाड़ी अलाका है पहाड़ी अलाका में भी जो आपको जिस तरह क हुआ है या जो आपका समंदरी इलाका हुआ है वहाँ पर दूसरी किसम के नबातात मिलेंगे तो कहने का मतलब यह है कि चुके माहौल अल्ला ताला जो है इस जमीन के ओपर हर जगा यकसा नहीं रखा है माहौल बदलते रहता है बदले हुआ माहौल जो हर जगा है इसलिए बदलते हुए माहौल के मताबिक जो है उन माहौल में जो है मुक्तलिक किसम के नबातात और जो है जानवर पाए जाते हैं आप एक ही किसम के आप डिफरेंट इन्वार्नमेंटल कंडिशन्स में एक तरह के जानवर आप लाकर नहीं रख सकते हैं अच्छा इन्वार्नमेंट से और क्या मुराद है इन्वार्नमेंट से मुराद ही है या इन्वार्नमेंट को हम एक के लिए एक और जो है खुब एप्रोप्रियट वर जो यूज होता है वो होता है है भी टैट है भी टैट एक भी आई habitat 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 क्या है habitat environment ही है लेकिन एक प्रटिकूलर इस environment है एक specific locality में एक प्रटिकूलर environment होता है आउस प्रटिकूलर environment में प्रटिकूलर जो है आपके organism स्पाज आते हैं अब हैपिटेट से मुला जे सफ़ाद के लिए यह डेजर्ट डेजर्ट क्या हुआ एक प्रटिकूलर environment है उस प्रटिकूलर environment में अच्छा यह प्रटिकूलर environment क्या है एक प्रटिकूलर प्लेस में प्रटिकूलर लोकालिटी में है मसलब आपका जैसे हमारे मुलक में आपको एनिमर्स जो वहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे तो habitat क्या हुआ है? habitat है एक particular locality में particular life conditions होते हैं और इस particular life conditions में particular किस मिकेल जो है आपके जानदार वहाँ पर पायाते हैं अच्छा अब जैसे फर्सक्राइब habitat में जैसे आपका pond, lake, आपका river, आपका दरिया, आपका सम्मंदर यह एक particular habitat हुआ अब इस particular habitat में क्या होता है? एक खास किसम के वहाँ जानदार पायाते हैं मतलँ मच्छनिया पायाते हैं मच्छनिया आपको जो है aquatic conditions में आपको देहनों को मिलेंगे तो तलाब हुआ या आपका दरिया हुआ या आपका जील हुआ पोखर हुआ यह एक habitat है यहाँ पर जो है यहाँ का life conditions जो है आपका खुशकी जमीन से बहुती different किसम का है इसलिए वहाँ पर एक खास किसम के जानदार पा जाते हैं जिसे हम मच्छलियों के लाम से हम जानते हैं उसी तरह से dry land है dry land के उपर जो है जो जानदार पाए जाते हैं आपको पानी में नहीं पाए जाते हैं तो कहने के मतलब है अलग अलग जो है इन्वाइरनमेंट है अच्छा इसको और एक मिसाल से समझिए के जैसे फर्स के लिजिए कि गर्मी का महीना भी चला है तो जब तक गर्मी का महीना चला है तो उस महीने में जो है या गर्मी का जो माहौल है उस माहौल में लोग जिन्दा प्रबाब करते हैं आपका फ्रेंट करते हैं जो कि अमने धुलत मंन्न लोग है अपने घर में एसी का पर स करते हैं आप फिर से लाइट हलका फूलका कपड़ा पहनते हैं यह क्यों होता है यह इसे लोता है ताके लोग गर्मी के महोर में जो हैं जिन्दा रहने सकें अच्छा अब फिर जब सीजन में तब्दिली आती है मतलब गर्मी से जब आपका जाड़े का सीजन शुरू होता है तो चुकि चेंज ऑफ सीजन हो जाता है इसलिए इनसान जो है अपने लाइफ स्टाइल में विका कर तो एक तब्दिली मिलाता है एक चेंजेज लाता है चेंजेज किसी में लाता है पोशाक में तब्दिली लाता है अब तक वह जो पंखा के इस्तिमाल कर रहा था एसी के इस्तिमाल करता है जारे के महिने में वह पंखा के इस्तिमाल बंद कर देता है जहां वह मनें लाइट क्लोज पहना करते पहना करते थे अब वो जो है गरम जो है पोशाक पनदा शुरू करता है कोट जैकेट मफ़लर श्直接 इस तरह के जो है लिबास पनदा शुरू करते हैं ऐसा क्यों करते हैं जुकर सी जन बी ठब्दिलिवी सगा कि अब सीजन के साथ मताबिकत रखने के लिए जो है इंसान जो ह कि खूप सर्दी पर रही है तेज हावा चल रही है उसमें आदमी जो है अगर एक सिर्फ गंजी पहन कर रहा बाहर निकलेगा तो मनें इमकान है कि उसे ठंड लग जाएगा अगर ठंड लग जाएगा तो वह मर जाएगा तो चूंकि वह जिन्दा रहना चाहते हैं मरना नहीं चाहता है इसलिए वह मॉसम के अगर जाएगा तो उसकी जान को खतरा है इसलिए मॉसम के साथ हम आहंक रखने के लिए वह अपने अंदर एक तब्दीली लाता है क्वा तबिलाता है अपने पोसाक। यह वह बदर ने नयक किसी वह मुने आपको गरम लिबास पढ़ना शूरू करता है तो सीजन के साथ यहां पर क्या हुआ कि सीजन के साथ मताबिकत रखेने के लिए इनसान अपने अंदर तब्दीली लाता है तो अधेप्टेशन में क्या है एन्वारनमेंट में के साथ अजस्ट करना करने को हम क्याते है यह कहते हैं अब तो अधेप्टेशन का देखे हमने तीन तरह का डिफिनिशन लिए हाला के सब में एक ही चीज यह मुश्तरका चीज है कुछ ज्यादा फर्क ही नहीं है लेकिन अलग-अलग ढंक से हमने लिखा है इसको हम पढ़ते हैं और समझने के कोशि अधेप्टेशन का हुआ अधेशन वह अमल है जिसके जरिया एक जानदार का जिसमानी साखत और उसके अजवयाती अफ़ाल उसे खास मौहर में काम्याबी के साथ जिन्दा रहने में मदद करती है अधेप्टेशन का हुआ है अधेप्टेशन वह अमल है जिसके जरिया एक जानदार का जिसमानी साखत और उसके अजवयाती अफ़ाल उस जानदार को एक खास मौहर में जिन्दा रहने में मदद करती हैं फिजियोलोजी तो आप जानदे हैं फिजियोलोजीकल प्रोसेस होता है जैसे डाइजेस्चन एक फिजिकल फिजियोलोजीकल प्रोसेस है जैसे बलट का सर्कुलेशन एक फिजियोलोजीकल फिनोमेना है आपका एक्सक्रीशन एक फिजियोलोजीकल प्रोसेस है रेस्पिरे करते हैं एक एक खास मकसद के लिए उसे को हम फीडियोलोगिक बोलते हैं और इस्ट्रक्चर क्या हुआ हमारे जिसमें का हमारे जिसमें जो ऑर्गन्स है इंटर्नल ऑर्गन्स और जो है एकस्टर्नल ऑर्गन्स इसको इस्ट्रक्चर करते हैं जो अडेप्टेशन का हुआ है वो अमर है जिसमें क्या होता है एक जानदार का जो अजु है या उसके जो अजवाती अफ़ार है उस जानदार को एक खास मोहर में जिन्दा रहने के लिए उसे क्या करते हैं? मदद करते हैं उसे हैं adaptation करते हैं दूसरा definition है कि adaptation is the modification of an organism that allows it to survive in its environment adaptation किया है adaptation किसी जानदार में होने वाली तब्दिलियां है जो उसे उसके मौहर में जिन्दा रहने में मदद करती है adaptation किया है एक जानदार के अंदर में जो तब्दिलियां होती कि modification में क्या क्या कोら thought modification उसके structure में हो सकता है उसके इसके ताकि environment में वह जिन्दा रहने में उसको मदद करतें खास महर में जिन्दा रहने में मदद कर सके और डिफिनिशन है के अड़ेप्टेशन इस दी पर्मानेंट पर्मानेंट इस ट्रॉक्चिरल फिजियो लॉजिकल और बिहेवियरल चेंज क्या मतलब हुआ कि किसी जानदार के जिस्म में होने वाला मुस्तकिल जिसमानी अजुयाती या बरताओं में होने वाला मुस्तकिल तबदिलिया है किसी खास मोहर में ज्यादा से ज्यादा दिनों तक जिन्दा रहने में उसे मदद करती है तो केहने के मतल्ब का हुआ है कि Adaptation मी क्या हना हुताय Déặtation में एक जानदार अडेपटेशन दो चीज़ है और ev खिलाप में नहीं जा सकते है इन्owा्यरणिमेंट के साथ with यह है धार नहीं कर सकते थे दुए जांदार है और इन्वार्णिमेंट है अगर में कुछ तब्दिली हो गई तो उस दिदिली के वुझा से जन जिस्म के जो श्ट्रॉक्ष समеф पिजरिकर जो चेंज उसमें रहा में भी चेंज आजाता है ताकि उसके साथ मुताबिकत रखने पाए मुताबिकत नहीं रखने पाएगा तो जानदार जिन्दार नहीं रहने पाएगा तो चुक्के जानदार को जिन्दार रहना है इसलिए वह माहौर के साथ जो है जिन्दा रहने पाएं तो जिन्दा रहना सबसे पहला मक्सद है एक जानदार का जिसके लिए अड़ेप्टेशन करता है दूसरा क्या है जानदार जो है अड़ेप्टेशन इसलिए करता है ताके वह जिनसी तौलिदी अमल के जरिया अपने नसल को जो है आग के के तरफ जो ह बढ़ा सके. तीसरा क्या है? तीसरा यह है कि या जानदार इसलिए करता है ताके घुहे वह दूसरे जानदारों से जो है अपने हिफाज़त कर सके, खुद को मुदाफियत कर सके जूसरे जान, दूसरे structure जो सिंग है यह यूही नहीं है इसके पीछे एक मक्षद है ताकि कोई दूसरा जानवार उस पर हमला करने आए तो अपने उस सिंग के जरिया से अपने को बचाने पाए तो इनसान तो जानदार के अंदर में जो है बहुत किसी के अपने जान के इफाज़त करता है ताकि वो जिंदा रहने पाए और इडिप्टेशन केसे बहुता है ताकि जो है जानदार जो है गज़ा और जिंदगी के जो दूसरे जोरुएत हैं उसको तहसील कर सके तो यह adaptation का जो है मकसद है अच्छा adaptation का किताब में भी देखे लगते हैं एक definition क्या दिया हुआ है adaptation यानी मताबकत जानदारों में माहुलियादी तहरीक के असर से होने वाले जिसमानी अजुयाती या बड़ताओं में तब्दीलियां जो ने मकसूस माहुल में जिन्दा रहने जिन्दा रहने और अफजाइस नसल करने में मदद करती है उन्हें मजिमुई जो पर मताबकत कहा जाता है यह भी एक definition है अच्छा और सुन लिए कि जानदार जिस माहुल में रहते हैं उस माहुल के लिए हाज से जानदारों के जिसमानी बनावत एंअजा के आमाल requirement of physiology यह उनके बरताव में बहुत सारी तब्दीलियां पैदा होती है इस तब्दीलियां किसमें पैदा हो रहे है structure में physiological function में और जानदार के behavior के बरताव में यह तब्दीलियां जानदारों को उस माहर में जिन्दा रहने के लाइख बना देती है यह तब्दिलियां इसलिए होता है ताकि जानदार उस माहर में जिन्दा रहने पाए किसी माहर से अचा यही तब्दिलिया मजमुई तोर पर मताबिकत कहलाती है अच्छा किसी माहूर से मुताबिकात जानदारों में अचानक पैदा नहीं होती है बन्हें मुताबिकात जो है जानदार में अचानक पैदा नहीं होती है बलकि ये एक slow process है जो कुज़ती इंतिखाब के जरिया नसल दर नसल इर्तिका के नतीजे में पैदा होती है तो adaptation में मुक्तसर में बात आप याद रखना है जानदार और environment जानदार के जिसमें में तबदिलिया हो रही है उसके किन किन चुए में तबदिया हो रही है उसके structure में physiological function में उसके behavior में ये तबदिलिया किसे हुए है ताके माहुल के साथ जिस माहुल में जानवर को place कर दिया गया है यह रख दिया है उस महरों के साथ मनेफिट रहने पाएं, उस महरों काम्यापी के साथ जिन्दा रहने पाएं, उसे हम मुतादिकत क्याते हैं यानि Planning और Organism & Environment कद्रिमियां में थौक हम आहंग. । अगिरिमेंट एक भूरि बन कंडिशंस निंग में रहने का नाम जो है मताबकत है तो यह था adaptation के बारे में हम उम्मीद करते हैं कि adaptation का जो concept है आपको समय में आया होगा Thank you very much